Good evening dear student. तो I am Pradeep Kumar Sahu, assistant professor horticulture, Bharati college of agriculture Durg. तो आज का हमारा कोर्स टाइटल है production technology for ornamental crops, medicinal aromatic plants and landscaping. तो इसके अंतर्गत टॉपिक है एरोमेटिक क्रॉप्स, जैसे कि तुलसी। तो आज हम देखेंगे कि तुलसी की ओसिमम की खेती जो है कैसे की जाती है, किस प्रकार से करना चाहिए, इसकी उन्नत प्रौद्योगिकी या संरक्षण कैसे किया जाता है, इसकी कल्चरल प्रैक्टिसेस कैसे किया जाता है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि ओसिमम, जिसको हम सभी जानते हैं कि तुलसी सभी घरों में लगाए जाते हैं, आध्यात्मिक एवं धार्मिक महत्व है, तुलसी की पूजा की जाती है प्रतिदिन सुबह शाम जो है, और इसको हम हिंदू देवी देवताओं में एक वरिष्ठ या प्रामाणिक पूजा या अर्चना जो है की जाती है। तो हम जानते हैं कि इसको ओसिमम को क्या नामों से जाना जाता है। तो इसका सामान्य नाम है तुलसी, ओसिमम कहते हैं। साइंटिफिक नेम है ओसिमम स्पीसीज, फैमिली है लेमिनेसी। अब हम देखते हैं कि क्लोरोमम क्लोरिमम जो ओसिमम ग्रेटिसिसम ग्रेटिसिमम है उसको बॉटनिकली रूप से चार या पांच भागों में विभक्त किया गया है। अब हम देखते हैं कि तुलसी का वानस्पतिक नाम, तो ओसिमम बेसिलिकम है, उसका सामान्य नाम से हम जिस नाम से जानते हैं उसको कहते हैं ओसिमम बेसिलिकम मरुबक अजगंधिका अथवा स्वीट फ्रेंच बेसिल अथवा बुआई तुलसी के नाम से जाना जाता है। दूसरा वेराइटी दूसरा स्पीसीज है इसकी ओसिमम क्लीमंडिकम, इसको कपूर तुलसी के नाम से जाना जाता है। तीसरा है हमारा ओसिमम केनम या ओसिमम अमेरिकम, इसको काली तुलसी कहते हैं या इसी नाम से जाना जाता है। चौथा है हमारा ओसिमम ग्रेटिसिमम, इसको अर्जक या वन या राम तुलसी के नाम से जाना जाता है, यह पहचाना जाता है। पांचवा है हमारा ओसिमम विरडी, इसको जंगली तुलसी कहते हैं और इसको जंगलों में प्रायः मुख्यतः देखा जाता है और पाया जाता है। और छठवां है हमारा ओसिमम सेंटक सेंटकडम, इसको श्यामा तुलसी के नाम से जाना जाता है और इसको श्यामा तुलसी कहते हैं।
तो हम अब देखते हैं कि तुलसी की खेती कैसे और किस प्रकार से किया जाना चाहिए। तो वानस्पतिक इसका विवरण देखते हैं, जैसे तुलसी ओसिमम बेसिलिकम का पौधा जो है लेमिनेसी कुल का या लेमिनेसी फैमिली का सदस्य है। इसको विभिन्न भाषाओं में जैसे अंग्रेजी नाम holy basil, French basil, sweet basil या इंडियन बेसिल आदि नामों से जाना जाता है। इसका संस्कृत में नाम है सुल सुलभ भाग्या, सुरसा तथा बहुमंजूरी नामों से जाना जाता है। इसकी जो व्यावसायिक खेती है भारत के साथ साथ अन्य देशों जैसे बांग्लादेश, बर्मा, चीन, थाईलैंड, मलेशिया तथा श्रीलंका में भी की जा रही है। तुलसी जो है एक खरीफ मौसम में उगाए जाने वाले महत्वपूर्ण सुगंधित फसल एरोमेटिक क्रॉप्स है, एरोमेटिक प्लांट है, जो सुगंधित तेल एवं औषधि गुणों का महत्वपूर्ण स्रोत है, सोर्स है। अब हम इसके देखते हैं कि पौधे का वर्णन। तो इसके जो पौधे की ऊंचाई है 30 से 90 सेंटीमीटर होती है तथा घनी शाखाओं तथा पत्तों से युक्त एक वर्षीय से लेकर के तीन वर्षीय पौधा होता है। इसकी पत्तियां से हल्की खुशबू आ जाती है तथा स्वाद कड़वा एवं तीखा होता है। इसके पौधों पर 6 से 8 इंच लंबी मंजरियों में फूल आते हैं, जिसमें अंडाकार ओवल शेप या गोलाकार भूरे रंग के बीज आते हैं। इसकी खेती जो है संपूर्ण देश में हो सकती है। अब हम इसके जानते हैं कि प्रजातियां। तो तुलसी के पौधे जो कि विश्व भर में पाए जाते हैं और इसकी विश्व भर में कल्टीवेशन किया जाता है। तो भारत विश्व भर में पूरे एक सौ एक सौ पचास प्रजातियां जो है पाई जाती हैं, जिसकी मूल प्रकृति तथा गुण तो लगभग एक जैसे ही होते हैं, परंतु इसके रासायनिक जो संगठन है उसमें व्यापक भिन्नता है या व्यापक भिन्नताएं पाई जाती हैं। किसी में ऑयल की मात्रा कम, किसी में ज़्यादा, किसी का केमिकल कंपोजिशन कम होना, किसी का ज़्यादा होना, और किसी में ज़्यादा मेडिसिन्स के कॉन्स्टिट्यूट है वो मौजूद होते हैं, किसी में कम होते हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि पूरे विश्व में 150 प्रकार की तुलसी की प्रजातियां पाई जाती हैं, लेकिन हम उसमें से पाँच या छः ही वेराइटीज़ को अभी तक के आइडेंटिफाई कर पाए हैं, जिसका ही हम औद्योगिक रूप से उपयोग कर रहे हैं, चाहे दवाई बनाने के लिए हो, मेडिसिन्स के रूप में हो, औषधि के लिए हो, या यूनानी या होम्योपैथिक औषधि के रूप में हो। तो इसकी प्रमुख प्रजातियां जो ज़्यादा मात्रा में देखी जा सकती है वो निम्नानुसार मैं पहले ही बता चुका हूँ कि तुलसी की छह वैरायटीज हैं, जिसमें ओसिमम बेसिलिकम है, दूसरा ओसिमम क्लीमंडिकस मंडिकम है, ओसिमम केनम है या ओसिमम अमेरिकन भी कहते हैं, ओसिमम ग्रेटिसिमम है, ओसिमम विरडी है और ओसी, ओसिमम सेंटंक सेंटंक श्री है।
तो तुलसी में उपस्थित जो रासायनिक तत्वों के आधार पर ही तुलसी को रियूनियन, मिथाइल सिनेमेट, यूजिनॉल तथा यूरोपियन स्वीट बेसिल आदि प्रभागों में विभक्त हम कर सकते हैं। यह किया गया है। तुलसी के पत्ते, जड़ और बीजों का उपयोग विभिन्न रोगों के उपचार के लिए किया जाता है। अब हम इसकी देखते हैं कि तुलसी के लिए कैसे जलवायु चाहिए। तो जलवायु के लिए आवश्यकता है, तुलसी को विभिन्न प्रकार की जलवायु में उगाया जा सकता है, जैसे उष्ण, उपोष्ण और गर्म आर्द्रता वाले क्षेत्रों में, जहां 850 से 1300 mm जो है वर्षा होती है, एनुअल रेनफॉल होती है, उगाया जा सकता है, सूटेबल है ऐसा जो जलवायु है। यह ग्रीष्म ऋतु एवं वर्षा ऋतु में भी जब तापमान उच्च और वातावरण में प्रचुर नमी हो, मॉइस्चर हो, बहुत अच्छी तरह बढ़ता है। और यह जो है शीत व उप शीत क्षेत्रों में, टेम्परेट रीजन में जिसमें विंटर क्लाइमेट हो उसमें या विंटर सीजन हो उसमें भी भली भांति हम इसको कल्टीवेशन कर सकते हैं या किया जा सकता है। उत्तरी और उत्तरी पश्चिमी, उत्तर पूर्वी और मध्य क्षेत्रों में जहां 500 से 1200 mm वार्षिक वर्षा एनुअल रेनफॉल होता हो, वहां पर आर आर एल ओ सी बारह को सफलतापूर्वक उगाया जा सकता है। ये जो वैरायटी है R R L O C बारह, उसको इस कंडीशन में लगाया जा सकता है या उगाया जा सकता है। अब हम इसमें बात करते हैं कि भूमि, सॉइल, किस प्रकार की सॉइल्स में इसकी खेती की जा सकती है। तो इसके लिए तुलसी का पौधा जो है कठोर प्रकृति वाला होता है, अतः इसे विभिन्न प्रकार की मृदाओं में उगाया जा सकता है। इसे बंजर अथवा ऊसर भूमि में भी उगाया जा सकता है, परंतु रेतीली दोमट मृदा जिसका पीएच मान जो है 6.5 से 8.0 के बीच हो, इसकी खेती के लिए अनुकूल फेवरेबल होता है। अधिक उपजाऊ भूमि में बीज का उत्पादन पौधे की अधिक बढ़वार होने के कारण कम होता है। अब हम इसमें देखते हैं कि किस्में, वैरायटीज। तो ओसिमम बेसिलिकम की प्रमुख किस्में हैं, जैसे किस्म है एम ओ बी तेरह, इसकी पौधे की लंबाई जो है सेंटीमीटर में 120 से 125 सेंटीमीटर होता है। पौधे का फैलाव जो है 60 से पैंसठ सेंटीमीटर होता है और इसमें फ्लावर पुष्पन जो दिन होता है 50 से 55 दिन का होता है। बीज का उपज जो है क्विंटल पर हेक्टेयर में 11 से 12 क्विंटल होता है और शुष्क जो उपज है वो 6 से 7 क्विंटल होता है। उसके बाद दूसरी वैरायटी है एम ओ बी चौदह।
अब हम इसमें पौधे की लंबाई देखते हैं कि इसका पौधे का लंबाई 126 से 130 सेंटीमीटर, पौधे का जो फैलाव है, डायमीटर है, वो पैंसठ से 70 होता है और इसका फ्लावर जो है 55 से 60 दिन में आ जाता है। बीज का उपज है 12 से 13 क्विंटल प्रति हेक्टेयर और शुष्क उपज जो है 5 से 6 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। अब हम देखते हैं कि लैंड प्रिपरेशन, खेत की तैयारी जो है या फील्ड की तैयारी हम कैसे और किस प्रकार करते हैं। तो सर्वप्रथम खेत को भली भांति तीन से चार बार गहरी जुताई करते हैं। मिट्टी को भुरभुरा एवं समतल कर लेना चाहिए। क्यारियां इस प्रकार बनाई जाए कि उसमें पानी इकट्ठा न होने पाए और पौधों की रोपाई से पूर्व खेत में 30 किलोग्राम नाइट्रोजन, 40 किलोग्राम फास्फोरस और 30 किलोग्राम पोटास की मात्रा भली भांति भूमि में सॉइल प्रिपरेशन करते समय या फील्ड प्रिपरेशन करते समय मिला देना चाहिए। शेष जो आधी मात्रा नाइट्रोजन की है उसको पुष्पन के समय जिस टाइम फ्लावर आता है उस टाइम, और दूसरा इस दूसरा जो है एक और मात्रा है उसको इसकी कटिंग के बाद जस्ट अप्लाई करना चाहिए। इससे उपज जो है अच्छी प्राप्त होती है। अब हम देखते हैं तुलसी का प्रवर्धन, इसका प्रोपगेशन माध्यम कौन सा है, कैसे इसको लगाया जाता है, क्या इसमें प्लांटिंग मटेरियल यूज करते हैं। तो तुलसी का प्रवर्धन इसके बीजों से किया जाता है, सीड्स के थ्रू किया जाता है। मुख्य खेत में रोपाई करने से पूर्व इसे नर्सरी नर्सरी में तैयार करना उपयोगी रहता है, जिसके संदर्भ में निम्नलिखित प्रक्रिया अपनाई जाती है, जैसे कि नर्सरी तैयार करना। पहला हमारा तैयारी है, तुलसी का बीज जो है बहुत छोटा होता है, इसलिए नर्सरी में बीज जो है बो करके पौधे न, पौधे तैयार किए जाते हैं। इसके बीज रोपण के लिए ऊंची क्यारियां नब्बे इंटू दो सौ चालीस सेंटीमीटर या तीन इंटू चार या 120 से 100, 120 से 240 सेंटीमीटर फोर इंटू एट की होनी चाहिए। क्यारिया का जो साइज है इसके लिए क्यारिया बनाई जाती है, तो इसका रिकमेंडेशन क्यारिया है 90 से 240 रख सकते हैं या तीन थ्री इंटू फोर रख सकते हैं या 120 से एक सौ, दो सौ चालीस रख सकते हैं या फोर इंटू एट रख सकते हैं। इसके बीज रोपण से पूर्व जो है इसकी नर्सरी में 10 ग्राम सरसों की खली, 300 ग्राम जेट्रोफा की खली, जेट्रोफा रतनजोत जिसको हम जानते हैं, और 75 ग्राम नीम की खली मिला देनी चाहिए। भारत के मैदानी भागों में अप्रैल मई के महीनों में बीज को तैयार क्यारियों में बोकर पौधे तैयार किए जाते हैं। वैसे जाड़े के दिन विंटर सीजन्स के महीनों में नवंबर दिसंबर व जनवरी को छोड़ करके तुलसी को वर्ष भर उगाया जा सकता है। पौधशाला नर्सरी में शीघ्र बढ़वार के लिए नाइट्रोजनधारी उर्वरक का उपयोग किया जा सकता है। 30 दिन में पौधरोपण के लिए तैयार हो जाती हैं और 15 से 20 सेंटीमीटर ऊंचे पौधरोपण के लिए उपयुक्त मानी जाती हैं।
अब हम इसका देखते हैं कि प्रतिरोपण, ट्रांसप्लांटिंग कैसे किया जाता है। तो पौधे से पौधे और पंक्ति से पंक्ति की दूरी कितनी रखी जाए, यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो तुलसी की किस्मों के अनुसार यह दूरी जो है पचास इंटू तीस, पचास इंटू तीस सेंटीमीटर से लेकर साठ इंटू चालीस सेंटीमीटर तक रखा जा सकता है। पचास जो है लाइन से लाइन की दूरी हो गई और तीस सेंटीमीटर प्लांट से प्लांट की दूरी हुआ है। अब इसमें हम देखते हैं कि सिंचाई, इरिगेशन या वाटर मैनेजमेंट। अब हम इसमें देखते हैं कि वाटर मैनेजमेंट, सिंचाई या इरिगेशन। तो पौधरोपण के तुरंत बाद जो है सिंचाई कर देना चाहिए। यदि तुलसी की फसल की रोपाई जो है वर्षा ऋतु में किया जा रहा है तो सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन भारत के मैदानी क्षेत्रों में तुलसी की बुआई मुख्य रूप से जुलाई या अगस्त में किया जाता है। इस समय जो बोई गई फसल है उसको आमतौर पर सिंचाई की कम आवश्यकता होती है, कोई आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए इसे मात्र दो से तीन सिंचाइयों की पूरे क्रॉप को आवश्यकता होती है। अब हम इसमें देखते हैं कि खरपतवार या वीड्स, उसका कंट्रोल कैसे करते हैं। वैसे तो तुलसी के खेत में अधिक खरपतवार जो है नहीं उगते हैं या नहीं पनप पाते हैं, फिर भी इसको कुछ खरपतवार उगाते हैं, जैसे हम इरिगेशन करते हैं उसके बाद, अतः इन्हें खेत से निकालना जो है अनिवार्य हो जाता है। फसल की उचित प्रकार से निंदाई गुड़ाई करना बहुत ही आवश्यक है और आवश्यक की जाने वाली इंटरकल्चर ऑपरेशन है। तो फसल की रोपाई के 40 से 45 दिन बाद एक निंदाई जो है खड़ी फसल में कर देना चाहिए। एक निंदाई के उपरांत जो है फसल तीव्र गति से वृद्धि करते हैं, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करते हैं और पूरे मृदा सतह को कवर करके ढक लेती है एवं खरपतवार को बढ़ने का अवसर ही नहीं मिलता। निंदाई के उपरांत खड़ी फसल में 20 किलोग्राम नाइट्रोजन को ऊपरी बेसन टॉप ड्रेसिंग के रूप में डालना चाहिए। ऐसा करने से अधिक हमको उपज मिलता है या प्राप्त होता है। पौध संरक्षण, तुलसी की फसल में पौध संरक्षण हम किस प्रकार करते हैं, कैसे करते हैं, कौन सी बीमारियों का इसमें आक्रमण होता है, कौन से कीट जो है इसमें लगते हैं। तो तुलसी की फसल जो है अत्यंत कठोर प्रकृति, हार्डी नेचर की फसल है, अतः इस पर कीड़ों और रोगों का प्रकोप जो है, इंसेक्ट और डिसीज का प्रकोप बहुत कम होता है। आमतौर पर कीड़ा तो कुछ इसे हानि नहीं पहुंचाता, लेकिन बरसात के सीजन में, रेनी सीजन में कुछ रोग जो है डिसीज अवश्य लग जाते हैं, जिसका उल्लेख निम्न प्रकार है। पहला है इसमें डिसीज पत्ती धब्बा, जिसको लीफ स्पॉट कहते हैं। इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है कोरिनोस्पोरा केसिकोला, फंगस के कारण होता है और पत्तियों पर, तने पर भूरे काले रंग के धब्बे स्पॉट्स पड़ जाते हैं और पत्तियां जो हैं सूख कर नीचे गिर जाती हैं।
इसके नियंत्रण के लिए हम डाइथेन जेड सेवेंटी एट या डाइथेन एम फोर्टी फाइव के 0.25 प्रतिशत घोल का छिड़काव 15 दिन के अंतराल इंटरवल पर करना चाहिए। दूसरा इसमें डिसीज है पत्ती झुलसा झुलसा रोग, जिसको लीफ लीफ ब्लाइट कहते हैं। यह रोग जो है कॉजल ऑर्गेनिज्म अल्टरनेरिया प्रजाति नामक फंगस के कारण होता है। पत्तियों पर भूरे धब्बे पड़ जाते हैं और पत्तियां मुड़ने लगती हैं। इसके नियंत्रण के लिए डायथेन एम फोर्टी फाइव के 0.25 प्रतिशत घोल का छिड़काव 15 दिन के अंतराल पर करना चाहिए। अब तुलसी की फसल में तुलसी के साथ ली जाने वाली अन्य अंतर्वर्ती इंटरक्रॉप्स फसलें, इसके बारे में आ, तुलसी तुलसी जो है एक ऐसा पौधा है जिसको ऑर्चार्ड फसल, फ्रूट ग्रोइंग करने वाले जो क्रॉप्स हैं जैसे आंवला, रतनजोत या सफ़ेद मुसली, इनके बीज भी इसको लगाया जा सकता है। कालमेघ के बीज भी लगाया जा सकता है, इंटरक्रॉप्स किया जा सकता है, क्योंकि तुलसी एक अर्ध छांव पसंद करने वाली फसल है। इसको बहुत ही कम सनलाइट की आवश्यकता होती है। इस प्रकार से वातावरण हो कि बड़े-बड़े वृक्षों की जो छाया है, सेट्स हैं, वो इनको आ, कम जो है हाई टेम्परेचर से इसको सुरक्षित रखें, प्रोटेक्ट करें और थोड़ा सा धूप हो, थोड़ा सा छाँव हो। इस प्रकार से ये अर्ध छाँव पसंद करने वाली फसल है तुलसी। अतः इसको एक तो कई बड़े पौधे जैसे आंवला आदि के साथ भी उगाया जा सकता है। दूसरे इसके बीच में कई फसलें जैसे सफ़ेद मुसली काल में उसके साथ भी लिया जा सकता है, जिससे इसकी व्यवसायिक कमर्शियली रूप से अधिक लाभदायक है या अधिक इनकम जो है प्राप्त हो सकता है। तुलसी की उपज, तुलसी की उपज के लिए मुख्यतः तीन से चार बातों के ऊपर डिपेंड करता है। पहला, इसकी जो जिस क्षेत्र पे उगाया जा रहा है वहाँ का सॉइल्स किस प्रकार की हैं, कौन से टाइप्स की सॉइल है, कैसे उसका नेचर है, कैसे उसका कंपोजिशन है, फर्टिलिटी कैसा है, इस बातों पर डिपेंड करता है। दूसरी है कि वहाँ का मौसम या क्लाइमेट किस प्रकार का मौसम है, कौन से क्षेत्र है, इसके ऊपर डिपेंड करता है। तीसरा ये बात है कि हमारी वेराइटीज़, हम कौन सी वेराइटीज़ लगा रहे हैं, उसकी उपज कितनी है, कितने दिनों का फसल है और उसका कितना कल्चरल प्रैक्टिसेस या कल्चरल ऑपरेशन जो है कर सकते हैं, इसके बातों के ऊपर डिपेंड करता है। और चौथा बात है कि हमारी जो नियमित रूप से आफ्टर केयर करने के ऊपर भी डिपेंड करता है। जैसे फसल की देखरेख, उचित रूप से उसमें निंदाई गुड़ाई, सिंचाई और इंसेक्ट पेस्ट डिसीज मैनेजमेंट करना, ये सभी बातें इंटरकल्चर ऑपरेशन इसकी खेती के लिए मुख्य रूप से निर्भर करती हैं। अब हम इसका देखते हैं कि उपज, तो इसके बीज का उत्पादन जो है 12 से 13 क्विंटल प्रति हेक्टेयर प्राप्त होता है। इसके अलावा शुष्क रूप में, सूखा रूप में 6 से 7 क्विंटल होता है एवं इसका जो तेल का उत्पादन है 50 किलो प्रति हेक्टेयर तेल का उत्पादन होता है। अब इसकी मार्केटिंग, व्यापार एवं विपणन, वैसे इसकी व्यापार एवं विपणन के लिए बहुत बड़े-बड़े जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन करते हैं, जैसे में cosmetic, cosmetic industries, soaps industries या और भी सौंदर्य प्रसाधन बनाने वाली बहुत बड़ी-बड़ी इकाइयाँ हैं, यूनिट्स हैं, उनसे भी संपर्क करके अपना प्रोड्यूस है उनके पास।